best laptop for office work के लिए in 2021 में तो बात करते हैं सीधा number 4 लेकिन number 4 की बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाता हूँ भी मैं आपको जितने भी laptop बताऊंगा वो वीडियो एक्टिंग के लिए बैस्ट होने वाले अगर आपने आफ्लाइन काम करना है जाक्लासिस बरह लगानी अगर आपने आउनलाइन क्लासिस लगानी है आपके लेटर काम करना है जाट ड्वालपर काम करना प्रोग्रामिंग करनी है कोडिंग करनी है उसके बाद भाई अगर आपने कोई भी हावी सॉफ्ट्वर भी यूज करना है आप इसली नॉम्मली कर सकोंगे तो बात करते हैं सीधा number 4 की number 4 की बात करें मैंने रख्या है MI Notebook Horizon को अ आपको ट्रैक पैड एंड टच पैड यह हुआ है वह बहुत सही मिल जाता है प्लस इसके डिस्प्ले क्वाल्टी बहुत अगड़ी है आपको HD प्लस वेब कैमरा साथ में free of cost देखने को मिलेगा जो कि प्लस पैड आ जाता अगर आपने online classes लगानी है आपके लिए प्लस मैं specification के according देखा जाए laptop पूरा loaded देखती को मिल जाता है मैं आपको main specification बता देता हूं थोड़ी सी deeply बात कर लेते हैं वाई तो यह डिस्प्ले की बातों को 40-inch full HD display दिस्प्ले मिल जाती जो कि anti-glate display processor की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाती प्लस आप entry backup provide कर देता है price की बात करों को 51,000 के budget में MI notebook horizon देखनी को मिल जाता है तो यहार main specification मैं आपको बता दिया MI notebook horizon के अभी मैं इसके minus point की भी बात कर लेता हूं so that's why मैं इसको number 4 पर रखा इसका minus point सिर्फ यह देखनी को मिलता है कि आपको 8GB RAM तो मिल जाती है लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता so that's why मैं इसको number 4 पर रखा तो आप इस चीज़ को दियान में रखना कि आपको RAM upgrade करने का option नहीं मिलता जो की सच में एक minus point आ जाता है तो आप देख लेना अगर आपको यह laptop जो है वो सही लगता है आप उसके और जा सकते हो अगर आपको 8GB RAM minimum बहुत है यार इसको number 4 पर रखा अभी आगे बात करते है number 3 की number 3 की बात करूं number 3 पर यार मैंने रखा Acer Aspire 5 को सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ अगर आपका प्रेड 50,000 से कम है तो यह laptop आपको 45,000 के budget में मिल जाता है 45,000 के budget में आपको specification पूरे loaded मिल जाते हैं बहुत अग 2GB RAM मिल जाते है expendable आप कर सकते हो पस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाते है SSD के benefit की अगर मैं बात करूं तो SSD का benefit यह होता है अगर आप data अगरा जल्दी transfer करना जाते हो तो आपके लिए बहुत benefit करेगी as comparison किया जा है HDD के साथ HDD की speed बहुत slow होती है ठीक है अगर आप 2GB या 3GB की file transfer करते हो है तो उसको यार आदा गंटा 40 मिनिर ऐसे लगते है लेकिन SSD में आपको यह चीज़ नहीं देखने को मिलेगी जो कि सच में SSD ही लेनी चाहिए अगर आप data ज़्यादा ज्यादा transfer करते हो ग्राफिक काड़ की बात करूं आपको नवीड यह G4 MX350 देखने को मिलेगा मैं आपको बता दिये अगर मैं स्पैसिफिकेशन के according देखा जो तो बहुत ज्यादा सही है आपको फॉड़ी फाउट के बजिट से लेके 50,000 के बजिट तक यह laptop देखने को मिल जाते है तो अगर आपने office बर के लिए चाहिए student हो पढ़ते हो पढ़ाते हो अगर programming करने है coding क करने है को हावी software यूज करना है video editing करना जाते हो या gaming करना जाते हो आप इस पे कर सकते हो आपको 2GB graphic card मिल जाता है 8GB RAM मिल जाते है जिसको आप upgrade कर जकते हो 16GB तक अगर आपने video editing करने है तो बही मैं आपको recommend करना जाता हूँ आपने 16GB RAM के और minimum चल जाना उसको upgrade कर लेना आपक कुछ भी पूछना जाते हो comment section में comment कर सकते हैं मैंने link वगरा description box में दिया हुआ है अभी आगे बात करते है number 2 की तो अभी बात करते है number 2 की लेकिन मैं आपको कहा देना जाता हूँ number 2 and number 1 को दोनों को मैंने combine कर दिया because दोनों ही laptop जो वह Acer की आउर से ही आते है इस budget range में Acer ब अगर आपको gaming design नहीं चाहिए तो Acer Aspire 7 आपके लिए perfect deal हो सकता है बट अगर आपको gaming design चाहिए अगर आपको gaming design से matter कुछ भी नहीं करता आपको specification loaded चाहिए कि अगर आपने कोई heavy software यूज करना है gaming करना है video acting करना है आपके लिए best होने वाला Acer Nitro 5 पहले मैं कल तो बोली लग भी बता दिया अभी बात करता है दोनों के main specification की थोड़ा से deeply बात कर लेते हैं तो यह display की बातों को 15.16 full HD display मिल जाती है जो की 16 refresh rate के साथ आती है तो 16 refresh rate यार average display होती है इतना तगरा भी नहीं कह सकता है इतना इसको गलत भी नहीं कह सकता है इस चीज को आप दियान में रखना आप processor की बातों को i5-19 generation के साथ मिलता है storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाती है अपको 32GB दक प्लस आपको 5GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार्ड की बातों को GTX 16504GB मिल जाता हूँ प्रिणी सेस्टर की बातों को window 10 मिल जाती है प्लस आपको fingerprint वगारा भी देखने को मिल जाएगा तो यह अभी बात करते हैं इस से नीट्रो फार्ग की तो डिस्प्ले की बातों को 50.6 फ्लेस्टी प्लस IPS पैनल डिस्प्ले मिल जाती है जो की 16 रिफ्रेश्ट के साथ आती है प्रसासर की बात करूं इसमें भी आपको AMD राजन फार्ग देखने को मिल जाती है त्र आपको 57,000 के बजट में इस से नीट्रो फार्ग देखने को मिल जाएगा तो यह मैंने आपको दोनों ही लैट्टॉप के बता दिये मुझे पता है मैंने जो आपको लैट्टॉप बताए उनका प्राइस जो है वो 50,000 से अपर चला जाता है तो यह अगर आप एक्स्टा पी डील हो जकता है अगर मतलब अगर आपका पचास थाजार से भी कम है तो अपके लिए बेस्ट डील हो सकता है इस प्राइज में इस सर बहुत तगड़ा भी अगर आपका बजिट तीस थाजार होता तो मैं आपको लिनोवो लैट्टॉप के और जाने को कहा था विकॉज उत ब्रॉग्रमिंग करने कोडिंग करने आपने एज़टेर काम करना जब कोई भी लॉड़ फाईल पर काम करना सभी के लिए जो मैंने आपको लैट्टाप बता है वह बहुत अगड़े होने वाले तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है खथम अगर आपको मेंगे अब एच्छे लगी यार वीडियो को लाइक करतना ख्मेंट करते दोस्तों के भी दोस्तों को बेतना उनको भी कहा दने की सब्सक्राब विडियो को लायक एन इस्टाग्राम पीको फॉलो लिंक आपको दिस्क्रिप्शियन ब्रॉक्स में देखने को मिल जाएक उसको चाहट क झाल झाल